कांग्रेस जिस तरह से अब हर मोर्चे पर सरकार को घेर रही है, उससे बचने के लिए bjp सरकार को अपने कई फैसलों को बदलना पड़ गया है और अपने फैसले से बदलना ही दर्शाता है कि bjp किस कदर कांग्रेस की बढ़ती मजबूती से डरी हुई है। और अब तक तो सरकार सिर्फ अपने फैसलों पर यू टर्न ले रही थी, लेकिन अब कांग्रेस ने आरोप लगाया है कि आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भी अपने बयानों और फैसलों से पलटना शुरू कर दिया है। दरअसल कांग्रेस ने आरोप लगाते हुए कहा कि सरकार ने आरबीआई पर अपने ही बुलेटिन में प्रकाशित रिपोर्ट से पलटने का दबाव बनाया है। आरबीआई के बुलेटिन में बड़े पैमाने पर सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों को निजीकरण पर चिंता जताई गई थी। बाद में आरबीआई ने इस मामले में बयान जारी करते हुए कहा था कि रिपोर्ट में छपे विचार लेखक के निजी विचार हैं, आरबीआई इससे सहमत नहीं है, जो साफ दर्शाता है कि bjp सरकार अपनी खामियों को छिपाने के लिए किसी पर भी दबाव बना सकती है। और अब आरबीआई के अपने बयान से पलटने पर कांग्रेस ने उस पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने kendra sarkar को घेरते हुए कहा है कि उसने आरबीआई पर अपना मत बदलने के लिए दबाव बनाया है। इतना ही नहीं, कांग्रेस ने बैंकों के निजीकरण के मुद्दे पर सरकार से श्वेत पत्र जारी करने की मांग की है। इसके साथ ही कांग्रेस ने bjp पर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निजीकरण के मुद्दे पर हमला करते हुए कहा है कि ये बेचे जाओ पार्टी है और इसने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को रिवर्स बैंक ऑफ इंडिया कर दिया है, क्योंकि सरकार के दबाव के कारण ही आरबीआई ने अपनी ही रिपोर्ट से यू टर्न ले लिया। गौरतलब है कि विपक्ष हमेशा सरकार पर आरोप लगाता आया है कि सरकार अपनी खामियों को छुपाने के लिए कोई भी पैंतरा अपना सकती है। ऐसे में अब आरबीआई को लेकर भी कांग्रेस ने आरोप लगा दिया। अब इन आरोपों में कितनी सच्चाई है, ये बता पाना तो मुश्किल।